आकास चौपडा का दावा पारी का आगाश करें तो यह भारतिय वल्लिवाज जड़ सकता है ODI Double Century टीम इंडिया के पूर्ब कर्केटर आकास चौपडा ने बताया है कि मौझूदा समय में कौन सा ऐसा वल्लिवाज है जो बंडी इंटर्नेशनल में टीम इंडिया के लिए Double Century जड़ सकता है बारत और उस्टेलिया के 20-27 नमंबर से तीन मैंचों की वंडी इंटर्नेशनल सीरीज खेली जानी है इस सीरीज में टीम के उपकपतान रोहिश श्यर्मा नहीं होंगी रोहिट की जगे केल राहुल को उस्टेलिया दोरे पर लिमिटीट ओवर सीरीज में उपकपतानी की जिम्मेदारी सौपी गई है आकाश चौपडा का माना है कि राहुल अगर वेटिंग ओर्डर में टॉप पर खेलने उतरते हैं तो Double Century जड़ सकते हैं वन्डी इंटरनेशनल क्रिकेट में तीन Double Century जड़ने वाले रोहिट शर्मा दुनिया के एक लौती वल्लिवाज हैं इनके अलावा कोई और वल्लिवाज एक से ज़ादा Double Century नहीं जड़ सकता है लिमिटेट आवर क्रिकेट में रोहिट को दुनिया की बेस्ट वल्लिवाजों में गिना जाता है और वह काफी शानदार फॉर्म में भी है आकास चौप्रा ने कहा है कि केल राहुल ऐसे वल्लिवाज हैं जिने अगर पारी का आगाज का मौका मिले तो वह Devil Century जड़ सकते हैं आकास चौप्रा का माना है कि रोहिट की गैर मौजूदगी में केल राहुल को ही शिकर दवन के साथ पारी का आगाज करना चाहिए इसके अलावा उन्होंने सुझाब दिया है कि संजू सैंसन को विकेट कीपर वल्लिवास की तौर पर टीम में जगए मिले जिससे बैट टीम के लिए फिनीसर की भूमी का भी निवा सकते हैं चोपड़ा ने यूटूब वीडियो में कहा है कि मेरा दिल कहता है कि केल राहुल को पारी का आगाज करना चाहिए वह ऐसे खिलाडी हैं जो सतक लगाती हैं और अगर बहुत अच्छा खिलें तो डवल सेंचुरी जड़ सकते हैं तीम इंडिया में आपका फैवरेट खिलाडी कौन सा है हमें करके जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार